Rajkumar Bhati जी, पाखंड, राम का नाम लेना, राम नवमी पर राम की पूजा करना पाखंड होता है। ये जो लाखों रोज, लाखों लोग रोज जा रहे हैं ram mandir, वो सारे पाखंडी हैं।
नाविका जी, अभी सी एस डी एस का एक सर्वे आया, उन्होंने जनता से पूछा कि मुख्य मुद्दे चुनाव के मतलब आपकी समस्याएं क्या हैं, क्या मुद्दे होने चाहिए। तो 27% लोगों ने कहा कि बेरोजगारी और 23% ने कहा महंगाई, और अन्य मुद्दे गिनवाए, किसानों की समस्या, महिलाओं की सुरक्षा। जनता के मूल मुद्दों को छोड़ के भारतीय जनता पार्टी और भारतीय जनता पार्टी का समर्थक मीडिया जनता को धार्मिक मुद्दों में उलझाए रखना चाहता है, पूरी तरह चुनाव को धार्मिक विषय पर केंद्रित करना चाहता है, राम के नाम पर वोट हासिल करना चाहता है, भगवान के नाम पर वोट हासिल करना चाहता है। तो इससे पता चलता है कि भारतीय जनता पार्टी और एनडीए और उनके समर्थक कितने घबराए हुए हैं। भगवान के नाम पर तो भीख भी मिल जाती है भिखारी को, वोट मांगनी है तो अपने काम के वोट नाम पर मांगो। अगर मोदी जी ने 10 साल में कुछ किया होता, मोदी जी ने जो लंबे लंबे चौड़े चौड़े वादे किए थे, जो लंबे लंबे बातें की थी, मैं काला धन ले आऊँगा, काले धन वालों की सूची उजागर कर दूंगा, किसानों की आमदनी दुगनी कर दूंगा, बुलेट ट्रेन चलाऊंगा, स्मार्ट सिटी बनाऊंगा, 2 करोड़ रोजगार दूंगा, रुपए की कीमत डॉलर के बराबर हो जाएगी, पेट्रोल डीजल 35 रुपये पे आ जाएंगे। जो ये सब्जबाग दिखाए थे, उन्हें पता है कि इनके ऊपर जनता नाराज हुई बैठी है और जनता इनको इस चुनाव में सबक सिखाने वाली है। इसलिए राम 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 राम, भगवान भगवान, मंदिर मंदिर, ये रट रहे हैं। और ये भी देश और देश का बुद्धिजीवी वर्ग और देश के समझदार लोग अच्छी तरह समझ रहे हैं कि जो जितना अंदर से घबराया हुआ होता है नहीं, वो उतना ही गुर्राता है। ये 400 पार का नारा भी गुर्राहट है खाली। किसी को इस देश में विश्वास नहीं है कि BJP की सीटें बढ़ रही हैं, BJP की सीटें कम हो रही हैं। कोई देश का कोई भी निष्पक्ष व्यक्ति, आखिरी दो वाक्य बोल रहा हूं, देश का नक्शा फैला के मेज पे बैठ जाए और ईमानदारी से टिक मार्क करे कि कौन सी स्टेट ऐसी है जिसमें BJP की सीट बढ़ रही है।
चलिए
हर स्टेट में कम हो रहे हैं, इसलिए बहुत डाउन जा रही है BJP. कहीं 400 वार सौ का ये केवल ये हवाई नारा है।
Gaurav Bhatia जी, जवाब दीजिए।
सबसे पहले तो नाविका जी, आपको, तमाम दर्शकों को, आपके चैनल के सभी को पैनलिस्ट को Ram Navami की बहुत बहुत शुभकामनाएं। मैं समझता हूं समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता भूल गए कि वो भी शुभकामनाएं दें, क्योंकि अभी वो पता नहीं गुर्राए उर्राए कह रहे थे, तो शायद हो जाता है बौखलाहट में ऐसा।
अगर अभद्रता नहीं करें तो बहुत अच्छा रहेगा नाविका जी, आपको टोकना चाहिए। बिना बदतमीजी के भी अपने मुद्दे रखे जा सकते हैं।
लेकिन मैं एक बात जरूर कहूंगा और बड़ी जिम्मेदारी से कहूंगा, प्रोफेसर राम
पार्टी, आप, आपने
नहीं, बिना
गोपाल यादव जी ने
शायद गलती से
बदजुबानी करे भी अपनी बातें रखी जा सकती हैं।
जो आज बात कही है,
अगर कहने के लिए आपके पास कुछ है तो, अगर आपके पास कोई विचार है, कोई योजना
ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्शन रेज किया है
मेरी बारी में
है।
Rajkumar Bhati जी ने और गौरव
मत बोले, अपनी बारी में बोले,
नहीं, ये इनकी आदत है, ये करेंगे, लेकिन मैंने अपनी बात कह दी, बिना
गौ,
कोई बात करने दीजिए, चलिए करने
बदजुबानी के भी अपनी बातें रखी जा सकती।
जी Gaurav Bhatia.
दीजिए, वो मेरा समय मुझे दे दीजिएगा, मेरे को इनके ऑब्जेक्शन से कोई फर्क नहीं पड़ता है। धन्यवाद।
पढ़े, पढ़ेगा भी।
देखिए, जो बड़ी बात मैं रेज करने जा रहा हूं, मैं क्या मुद्दा उठा रहा हूं। आज रामनवमी का पर्व है और हमने देखा किस तरह से प्रभु राम के ललाट पर सूर्य की किरणें लगी और सूर्य तिलक हुआ। इससे हर हिंदू वो तो गर्व महसूस कर रहा था, लेकिन जो समाजवादी पार्टी की टूटी साइकिल वाले नेता हैं, ये लोग घबरा गए नाविका जी। और Ram Gopal Yadav क्या बोल गए? Ram Gopal Yadav बोले कि जो रामनवमी का उत्सव मनाता है वो पाखंडी है। तो मैं एक सवाल पूछता हूं, अखिलेश यादव तो अपने आप को हिंदू बताते हैं, ये जो इफ्तार पार्टी की तस्वीर मैं लेके आया हूं, इफ्तार पार्टी में देखिए किस तरह से बिना रोजा रखे इफ्तारी करते हैं, ये पाखंड है कि नहीं है? भाई हमारी रामनवमी को तो आप पाखंड बताते हो, ये इफ्तारी पाखंड है कि नहीं है? इसका उत्तर जरूर दे। दूसरी बात, आप देखिए आज ही ममता बनर्जी ने क्या कहा है। ममता बनर्जी ने कहा ईद आई थी तो ईद पे तो शुभकामनाएं दी थी नाविका जी, और आज बोल रही हैं, उनका ट्वीट है कि दंगे होने का बहुत उम्मीद है, इसलिए संयम बनाए रखिए। अरे कानून व्यवस्था तो ध्वस्त है, आप मस्त हैं, तुष्टिकरण की राजनीति करती है। दंगा हो रहा है तो किसकी विफलता है? आपकी। और तुष्टिकरण ऐसा वैसा नहीं, कलकत्ता हाईकोर्ट ने इजाजत दी कि रामनवमी का जुलूस निकल सकता है, क्योंकि ये बता रही थी कि वो भी नहीं निकल सकता। और पिछले साल का एक वक्तव्य याद कराता हूं नाविका जी, हम लोग आजाद भारत में हैं, हर मोहल्ला हर गली आपका भी है और तहसीन भाई का भी है। ममता बनर्जी बोली ये मुस्लिम मोहल्लों से अपना जुलूस ले जाते हैं। अब मुझे नहीं पता भाई मुस्लिम मोहल्ला कौन सा होता है और हिंदू मोहल्ला कौन सा होता है। हाँ, और एक और ये देखिए, ये होती है तुष्टिकरण की पराकाष्ठा। ममता बनर्जी नमाज अदा करती हैं, लेकिन रामनवमी से इन लोगों को बड़ी दिक्कत हो जाती है। तीसरी बड़ी बात कह के मैं अंत करूंगा अपनी बात को। अरे भाजपा तो 370 प्लस लाएगी, नरेंद्र मोदी जी ने कह दिया एनडीए 400 प्लस। हमारी बात करना छोड़ो, ये बताओ कांग्रेस पार्टी कितनी सीटें लाएगी, समाजवादी पार्टी की कितनी सीटें आ रही है? पिछली बार तो 5 पे अटक गए थे, अभी तीन सांसद हैं, हो सकता है इस बार अंडा है शून्य। हमारी बात ये भी करते हैं, जनता भी मोदी जी का आशीर्वाद दे रही है और मोदी जी भी कह रहे हैं कि 370 प्लस आएंगी। इसका मतलब ये चुनाव तो भाजपा और एनडीए का चुनाव है ना, ये लोग तो अपनी बात करने की भी हिम्मत नहीं जुटा पा रहे।
चलिए। चलिए, सबके हाथ ऊपर जा रहे हैं। तहसीन जी आपके पास आ रही हूं, पर काउंटर का समय दूंगी 30 सेकंड का। Rajkumar Bhati जी, सवाल पूछा है, अगर राम नवमी पर पूजा करना पाखंड है तो इफ्तारी पाखंड नहीं है क्या?
नहीं, ना राम नवमी पर पूजा करना कोई पाखंड नहीं है, ना रोजा रखना पाखंड है, ना नमाज पढ़ना पाखंड है। सबकी अपनी अपनी आस्थाएं हैं और हम सबकी आस्थाओं का सम्मान करते हैं। हम नवरात्र में भी बुलाए जाते हैं, उसमें भी श्रद्धापूर्वक जाते हैं, मंदिर में भी श्रद्धापूर्वक जाते हैं, ईद पे भी बधाई देने जाते हैं मुस्लिम भाइयों के घर पे।
Ram Gopal Yadav गलत कह रहे ये अच्छा है।
हम ऐसा नहीं है कि केवल अपने अपने त्योहारों से।
तो फिर रामगोपाल यादव जी ने क्यों कहा, क्यों कहा आज ये पाखंड है, मैं पाखंडी नहीं हूं?
राम गोपाल जी ने ये कहा,
ईद पर तो ऐसा नहीं कहते, इफ्तार पर तो
Ram Gopal Yadav को गलत बता दिया, बधाई हो,
राम गोपाल जी,
ऐसा नहीं कहते।
बहुत बड़ा ये वक्तव्य है।
राम गोपाल जी ने ये कहा कि वो पूजा नहीं करते।
Ram Gopal Yadav गलत है,
और हिंदू धर्म की ये सहृदयता और विशालता है कि हिंदू धर्म में कोई व्यक्ति मूर्ति पूजा करता है वो भी उसका भी सम्मान है, कोई नहीं करता है, यज्ञ करता है, ईश्वर को निर्गुण निराकार मानता है, उसका भी सम्मान है।
गलत बिल्कुल नहीं कहा ये, झूठ बोल रहे हैं।
और कबीर ने कहा था कि कबरा मन निर्मल करो जैसे गंगा नीर, पीछे पीछे हर फिरे कहत कबीर कबीर।
लेकिन किसी ने भी इसे पाखंड नहीं कहा था जो रामगोपाल यादव जी ने कहा।
नाविका जी जरा मैं आना चाहूं।
मैं आ रही हूं ईशकरण जी, लेकिन पहले तहसीन पूनावाला। तहसीन पूनावाला, आपने प्राण प्रतिष्ठा यानी कि कांग्रेस पार्टी ने प्राण प्रतिष्ठा बॉयकॉट कर दी। अब राम का नाम लेने पर आपको लगता है कि अरे भाई राम के नाम पर वोट मांग रहे हैं।
हम्म।
ये जो डेढ़ सौ वाला जो गिनती है ये कहां से आई?
हम्म।
एक कह रहा है डेढ़ सौ, एक कह रहा है एक सौ अस्सी, एक कह रहा है दो सौ। भाई पहले तो कांग्रेस तय कर ले कि कितनी देनी है BJP को, अगर आप तय ही कर रहे हैं तो तय कर लीजिए।
हम्म।
और दूसरी बात, अमेठी के सवाल को BJP का सवाल क्यों कहते हैं, चिढ़ते क्यों हैं अमेठी पर सवाल? आज तक अगर कांग्रेस पार्टी ने वहां कैंडिडेट अनाउंस नहीं किया है तो पत्रकार क्या पूछे भी ना कि भाई अमेठी से किसको उतार रहे हैं?
नमस्कार, अव्वल तो आपको, सभी पैनलिस्ट को और दर्शकों को राम नवमी की ढेर सारी शुभकामनाएं। अ, मेरे भाई गौरव भाई ने कहा मोदी जी ने कह दिया 370 सीट आती है। अरे मोदी जी ने कहा 2 करोड़ नौकरियां भी रोज की देंगे, जिनको नौकरी नहीं दी क्या वो भगवान श्री राम के बच्चे नहीं थे? अरे मोदी जी ने कहा कि सेना को मजबूत करेंगे, अग्निवीर लाकर लोगों को बेरोजगार करने का जो पाप किया है, क्या वो भगवान राम के बच्चे नहीं थे? हरियाणा की जो हमारी रेसलर महिला जिनको बृजभूषण शरण सिंह प्रोटीन पाउडर के लिए कहां कहां उनके जिस्म पे नहीं छू रहा था, क्या वो भगवान राम के बच्चियां नहीं थी? क्या मणिपुर की हमारी महिला भगवान राम की बच्चियां नहीं थी? अरे आप कहते हो, आप कहते हो भगवान राम के नाम पर जो आप सियासत करते हो, ये चीज याद रखना गौरव मेरे भाई, रावण भी जब आए थे मां सीता का अपहरण करने, वे भी बड़े धार्मिक होने का ढोंग कर रहे थे, कालनेमी भी धार्मिक होने का ढोंग कर रहे थे। ढोंग से नहीं, काम से राम राज्य, राम जी जो है राम राज्य से जाने जाते हैं। रघुकुल रीत सदा चली आए, प्राण जाए पर वचन ना जाए। पर नाविका जी अपनी बात इस चीज से समाप्त करना चाहता हूं। ये क्यों बात करना चाहते हैं हिंदू मुसलमान की? क्योंकि भाटी जी और मैं बात करना चाहते हैं इंसान की। ये क्यों बात करना चाहते हैं गीता और कुरान की? क्योंकि हम बात करना चाहते हैं संविधान की, जो इन्हें बदलना चाहते हैं। इनके पास कोई सवालों का जवाब नहीं, इसलिए सिर्फ हिंदू मुसलमान करेंगे। और मैं आपको लास्ट चीज बता देता हूं, कांग्रेस पार्टी 190 सीटें लेने जा रही है, सपा 40 सीटें उत्तर प्रदेश में लेने जा रही है, इंडिया की सरकार बन रही है, इंडिया अलायंस की सरकार, और भाजपा चुनाव हारने जा रही है, इसलिए बौखलाते, इसलिए ये हार रहे, इसलिए डरे हुए हैं।
ईशकरण भंडारी।
नाविका नाविका जी, पहले तो आज राम नवमी है और अखिलेश यादव और राहुल गांधी की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस थी और उसके बाद उनके एक बड़े नेता कहते हैं पाखंड है, तो उस पर बोलना जरूरी है।
मैं उत्तर दे दूं।
मुझे तो लगता है पाखंड उन्होंने जो उनकी विचारधारा है उसके हिसाब से कोई बहुत आपत्तिजनक शब्द नहीं किया, क्योंकि ये तो वो पार्टी है जिसमें मुलायम सिंह यादव ने कार सेवकों पे गोली चलाने के ऑर्डर दे दिए थे। तो जो लोग गोली चलाने के ऑर्डर दे सकते हैं वो अपशब्द कहें तो कोई बड़ी बात नहीं होनी चाहिए। या फिर साथ में जो राहुल गांधी बैठे थे, जवाहरलाल नेहरू जी ने सोमनाथ मंदिर ना बन पाए उसके लिए क्या-क्या चिट्ठियां लिखी थी, क्या-क्या बाधाएं डाली थी, किस तरह जो लोगों ने निर्माण किया उनके करियर को डिस्ट्रॉय किया था, वो सब डॉक्यूमेंटेड है। तो ये तो सोमनाथ से चला आ रहा है। या जब सत्ता में थे तो राम काल्पनिक हैं, वो सब एफिडेविट सुप्रीम कोर्ट से बाद में विड्रॉ करने पड़े। या फिर मुसलमानों का पहला राइट है रिसोर्सेज पे, Times Now की न्यूज जो डॉक्टर मनमोहन सिंह ने कहा, पर सरकार किसकी थी सब जानते हैं, सोनिया गांधी जी की, तो वो भी डॉक्यूमेंटेड है। तो ये पाखंड बोलना या मंदिरों पे आपत्ति जताना या हिंदुत्व हिंदुइज्म पे लेक्चर देना, जब समझ दोनों की नहीं है तो ये कोई बड़ी बात नहीं है, मुझे नहीं लगता।